नमस्कार! पूनम की आवाज चैनल में आपका स्वागत है. दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक बुढिया की बड़ी दुख भरी कथा. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें. दोस्तों, एक गाव में एक बुढिया रहती थी, उसके एक बेटा और एक बहु थे. बुढिया माई अपने बेटा बहु से बहुत प्यार करती थी, बेटा भी अपनी माँ की बहुत सेवा करता था, उसे खाना खिलाता, नहलाता, क्योंकि बुढिया माई की उम्र तकरीबन सत्तर पच्छत्तर साल थी क्योंकि अब उसके शरीर में इतनी ताकत नहीं थी कि वो स्वयम कुछ अपना कर सके अब एक दिन उसका बेटा कहने लगा, मा, यहाँ पर कोई काम धन्दा नहीं है, इसलिए मैं परदेश जाकर कमाने के लिए जा रहा हूँ उसकी मा ने कहा की, ठीक है बेटा, तुम परदेश जाओ, अपनी ग्रहस्ती भी चलानी है तब वो अपनी बहु को समझाने लगा, कि मेरे जाने के बाद मेरी माता का पूरा ध्यान रखना, उसे किसी प्रकार की कोई दुख ना हो उसकी पत्नी बोली, ठीक है, मैं मा का पूरा ध्यान रखूंगी लेकिन बहु बड़ी दुष्ट प्रवृती की थी, वो हमेशा बुढिया से छुटकारा पाने के लिए सोचती रहती थी बेटे के आगे तो वो कुछ नहीं कर पाती थी, लेकिन बेटे के जाते ही तो वो अपनी मन मर्जी करने लगी वो ना तो बुढिया का सही से ख्याल रखती थी और ना ही उसे सही से खाना पीने के लिए देती थी कभी दिन में खाना दे दिया तो रात को नहीं दिया, रात में दे दिया तो दिन में नहीं दिया ऐसे ही बेचारी बुढ़िया बहुत रोती रहती थी, वो मजबूर थी कि क्या करें? अब कुछ दिन के बाद उसका बेटा परदेश से लोटा तो, वो अपनी मा के पास गया और पूछने लगा, मा तुम कैसी हो, तुम्हारी सेवा तो ठीक से हुई है? लेकिन बुढ़िया क्या कहती? वो सोचने लगी, अगर बेटे को सच बता दिया तो, बेटा बहु से लड़ाई करेगा, और घर में कला होगी. इतने दिनों बाद मेरा बेटा घर आया है, मैं उसकी सुख शांती नहीं भंग करना चाहती, और उसने अपने बेटे को कुछ नहीं बताया. और कहने लगी, हाँ बेटा, मेरी बहु ने बहुत सेवा की है, बेटा खुश हो गया, और अपनी पत्नी से भी बहुत प्यार से मिला. अब शाम को जब बेटा आया रात को तो पत्नी से बोला की मां को खाना खिला दिया तो पत्नी ने कहा की हां खिला दिया तब वो अपनी मां के पास गया और बोला मां खाना खा लिया तो मां कहने लगी नहीं मैंने खाना नहीं खाया तब वो अपनी पत्नी के पास गया और कहने लगा मां तो कह रही है खाना नहीं खाया तब वो बोली मां की तो उम्र हो गई है भूल गई होंगी मैंने उनको खाना खिला दिया है आप निश्चिन्त रहिए और सारा काम समेट कर पती पत्नी सोने के लिए चले गए बुढिया बेचारी बहुत देर तक इंतजार करती रही की शायद बेटा खाना लेकर आएगा अब वो भूखी भी थी पूरा दिन उसका निकल गया था भूख के कारण उसे नींद भी नहीं आ रही थी उसकी आत्मा कुल बुला रही थी तब वो देखी कि बहु बेटा सोने चले गए तो वो रोती रोती कहने लगी बेटा बहु सो गए आस मेरी तूट गई निंद्या रानी जाओ मेरे पास सो जाओ हे माता रानी हे प्रभू ऐसी जिंदगी से तो मुझे उठा ले अपने पास बुला ले इस तरीके से वो बोल रही थी तो उसके बेटे को कुछ आवाद सुनाई दी तब वो कहने लगा मा कुछ बोल रही है तब उसकी पत्नी बात बदलते हुए कहने लगी कुछ नहीं तुम्हारी मा कुछ नहीं कह रही है वो बोला की नहीं कुछ कह रही है तो बोली की चलो तुम सुन लो क्या कह रही है जब उसकी मा ये कहती की मेरे पास सो जाओ अपने पास बुला लो, तब तो पत्नी चुप रहती और जब वो बीच के शब्द भूलती तो उसकी पत्नी बीच में अटकाव करती, कुछ बातें करने लगती तो बेटे को बस यही सुनता की आजाओ, मेरे पास सोजाओ मुझे अपने पास बुला लो, यही बेटे को सुनाई देता तब उसकी पत्नी कहने लगी, वो अपनी पत्नी से कहने लगा की ऐसी क्या बात है जो माँ, इस टाइम ऐसे बोल रही है तब वो कहने लगी की अगर आप कही रहे हो तो चलो बता देती हूँ, नहीं तो मुझे तो बताते हुए भी बड़ी लज्जा आती है तुम्हारी माँ इस उम्र में दूसरा विवाह करना चाहती है वो मुझसे बार-बार कहती है कि मुझे भी सहारे की जरूरत है मुझे अकेला नहीं सोना है, मेरी भी शादी कर दो मुझे तो कहते हुए बड़ी लज्जा आ रही है तब उसका बेटा कहने लगा, यह क्या बक्वास कर रही हो मेरी माँ भला ऐसा क्यूं बोलेगी? वो कहने लगी, नहीं, यही सच है तब उसे अपनी पत्नी की बातों पर विश्वास हो गया क्यूंकि बेटा भी थोड़ा मूर्ख टाइप का था उसने अपनी मा से कुछ नहीं पूछा और अपनी पत्नी से बोला कि सुभा ही मैं मा का रिष्टा तै करके आता हूँ वो कहने लगी कि हाँ इनका रिष्टा कर दो इनकी शादी कर दो और इन्हें इस घर से विदा करो अब बेटा एक गाव में जाकर मा का रिष्टा तै कराया उसने अपनी मा से कुछ नहीं बोला और आकर कहने लगा मा मैं जो है काम तुम्हारा करी आया हूँ अब तुम्हें अकेले रहने की जरूरत नहीं है उसकी मा ने सोचा शायद मेरा बेटा मेरे पास रहेगा इसलिए बोल रहा है तो वो कहने लगी कि ठीक है बेटा मुझे और क्या चाहिए मुझे तो बुढ़ापे में सहारा चाहिए अब वो तो अपने बेटे के लिए बोल रही थी लेकिन बेटा सोच रहा था मा तो सचमुझ शादी करना चाहती है वो बोला तो कुछ नहीं अब उसने रिष्टा तै कर दिया तै समय पर बारात आ गई बारात आई तो वो बुढ़िया की बात चारों और फैल गई की बुढ़िया की शादी हो रही है सब लोग अडोसी पडोसी उसके मुह पर थूखने लगे कहने लगे की नालायक इस उम्र में अपनी मा की शादी करा रहा है तो वो कहने लगा की इसमें मेरी क्या गलती है मेरी माँ खुद चाह रही है कि उसका विवाह हो और जो गाव की बड़ी बुढ़ी औरतें थी वे सब उस बुढ़िया के पास गई की चलो हम इसकी माँ से ही पूछते हैं अब बुढ़िया माई को तो बेचारी को कुछ पता ही नहीं था कि क्या हो रहा है तब वो उस बुढ़िया से पूछती है कि जो तुम्हारा बेटा कर रहा है वो सही है क्या किसी की दादी, किसी की चाची, किसी की ताई जो भी लगती थी सब उससे पूछने लगे बुढ़िया से कि तुम्हारा बेटा जो तुम्हारे लिए कर रहा है वो सही है अब बुढिया माई सोचती की मेरा बेटा कोई अच्छा ही काम कर रहा है अगर मैं मना करूंगी तो मेरे बेटा की तो बड़ी बुराई हो जाएगी बदनामी हो जाएगी वो कहने लगी हाँ मेरा बेटा सही कर रहा है अब गाव के लोग सब हाथ मलने लगे बताओ, इस उम्र में बुढ़िया शादी कर रही है, अब सब कहने लगे बड़ी कुलक्षमी बुढ़िया है, हम तो बड़ी अच्छी, बड़ी पूजा पाथ वाली समझते थे बड़े नेक दिल की थी, लेकिन ये तो बड़ी खराब औरत निकली जो इस उम्र में भी इससे शादी की पड़ी हुई है, खुद से तो संभला नहीं जाता है, और यह शादी करेगी अब बुढ़िया बेचारी को तो कुछ पता ही नहीं था, लोग तरह तरह की बातें बनाने लगे अब शादी की जब बारात घर पर आ गई तो बुढ़िया माई अपनी बहू से बोली की बहू, ये किसकी बारात घर पर आई है तो बुढ़िया की जो बहू थी कहने लगी अब चुप भी हो जाओ, क्यूं ड्रामा कर रही हो, तुम्हारी बारात आई है, और किसकी आई है? बुढिया माई एकदम से सन रह गई, वो कहने लगी, मेरी बारात, भला मैं इस उम्र में शादी करने लायक हूँ, जो मेरी बारात आएगी? तब वो कहने लगी की, ज्यादा मत बोलो, अगर तुमने कुछ ज्यादा चुंचा की तो, तुम्हारा बेटा जो कह रहा है की, मैं अपनी मृत्यू के लिए तयार रहना, तुम्हारा बेटा मर जाएगा। मेरे बेटे को क्या चड़ है? अब वो रोने लगी, भगवान से प्रार्थना करने लगी. हे मातारानी, धर्ती फट जाए, मैं इसमें समा जाओं। मुझे ऐसे कौन से कर्म की सजा मिल रही है? लेकिन बेचारी बुढिया क्या करती, रो पीट कर बैठ गई. उसका बेटा आया, और कहने लगा, मा जल्दी चलो, नहीं तो मुझे अब बहुत बरदाश्ट नहीं हो रहा है. अब जो बुढिया फिर डर गई, उसने सोचा की शादी नहीं करूंगी तो ऐसा ना हो, बेटा फांसी लगा ले, मर जाए. वो जाकर चुपचाप मंडप में बैठ गई, अब बुढिया की शादी हो गई, और बुढिया की विदाई होने लगी तो बहु बुढिया से कहती है, अगर अपना भला और हमारा भला चाहती हो तो इस घर में कभी मताना, और यहां से चली जाओ, अब तुम्हारी शादी ह हो गई है, बेचारी बुढिया रोती हुई डोली में बैठ गई, जो कहार थे वो डोली उठाकर चल दिये, चलते चलते शाम हो गई, अंधेरा घिराया, अब वे पडोस में ही एक गाव था, उस गाव में रुख गए, एक परिवार ने उन्हें पनाह दी की, रात आप यहा था, कोई ऐसा साधन नहीं था, सवारी का, तो वे लोग एक घर में रुख गए, जिस घर में वे रुखे थे, उस घर की जो मालकिन थी, मतलब महिला थी, मुख्या, वो बड़ी आलसी थी, वो कोई भी काम घर में सही से नहीं करती थी, नहीं कोई पूजा पाट करती थी, उ उसका सारा घर का सामान इधर-उधर फैला हुआ था, कहीं सूप, कहीं जाडू, कहीं तराजू, कहीं बर्तन ऐसे पूरे घर में फैले हुए थे, जो बाहर आंगन में चारो तरफ फैले हुए थे, तो बुढिया बेचारी एक कोने में बैट कर रोने लगी, और अपने बेटे मां को अपने बेटे से अलग होना पड़ गया। मैंने तो जीवन जिन्दगी के इस पड़ाव में कभी सोचा नहीं था कि मैं अपने बेटे से अलग हो जाऊंगी। अब वो तरह तरह से माता रानी से प्रार्थना करने लगी। तभी सूप और जाडू आपस में बाते कर रहे थे, बरतन भी उनके साथ बोल रहा था। कह रहे थे कि जो ये घर की मालकिन है, इसके पास लक्ष्मी कहां से ठहरे, ये कभी हमारी कदर नहीं करती है, देखो मैं चारो तरफ बिखरा पड़ा हूं। जाडू कहने लगी कि ठंड में हमें बाहर फेंक देती है, हम बाहर पड़े रहते हैं। सूप भी कहने लगा कि इस ठंड का टाइम है, हम बाहर पड़े रहते हैं। कोई ऐसा नहीं है जो हमें उठाकर अंदर रख दे, अगर हमें कोई उठाकर अंदर रख देगा तो हम उसे बहुत खूबसूरत बना देंगे। बुढिया माई ये सब सुन रही थी। अब वो उठी और उसने सूप, ज़ाडू, बरतन, तराजू, पंसेरी, जो भी इधर उधर घर का सामान था, सब सलीके से लगा दिया। तो बुढिया अचानक ही सत्तर साल से सोला साल की सुन्दर कन्या बन गई। ये देखकर बुढिया बड़ी अचम्बित हुई की, ये क्या चमतकार हो गया। बरतन भी कहने लगे की, मैं भी इसके साथ जाऊंगा, अब जो घर की लक्षमी थी, वो बुढिया के साथ चल दी। अगले दिन सुभह हुई तो कहार विदा करने के लिए बोले तो, बुढिया जब डोली में बैठी तो, कहार देखकर हैरान रह गए। वो जिसे लेकर आये थे, वो तो सत्तर साल की बुढिया थी, और ये तो सोला साल की लड़की है, बुढिया माई से वो कुछ नहीं बोले, और चुपचाप डोली उठा कर चल दिये, जब बुढिया माई अपने ससुराल पहुँची तो, घर परिवार के लोग भी देखकर स सन रह गये, अरे इतनी खुबसूरत लड़की सोला साल की कमाल हो गया, वो तो बुढिया बता कर गया था, सब लोग बोले की, चलो ये जैसे इन्होंने किया है, ठीक है, हमें क्या हमारे घर में तो बहु आ गई, और उसके घर में रहने लगी, अब उधर साथ आठ दिन हो गये तो, पडोसी जो उसके बेटे के साथ तफरी कर रहे थे, मजे ले रहे थे, कह रहे थे, अरे तेरी मां को गय हुए साथ आठ दिन हो गये, तो लेने नहीं गया, बेटे ने सोचा की, सच में लेने जाना होगा, तब वो अपनी पत्नी से कहने लगा की, मैं अपनी मां को लेने जा रहा हूँ, उसकी पत्नी कहने लगी की, पागल हुए हो, जो मां को लेने जा रहे हो, अब उसने हमारी समाज में सब के सामने नाक कटा दी, अभी भी उसे लेने जा रहे हो, बेटा कहने लगा की नहीं, लेने तो जाना पड़ेगा, अब बेटा मां को लेने चला जब वो उसकी ससुराल पहुंचा तो 16 साल की जो बुढ़िया 16 साल की बन गई थी उसने देखा उसका बेटा आया है तो वो भाग कर जल्दी से चार पाई बिछाई उस पर चादर बिछाई और बेटे को बड़े आदर के साथ बिठाया दोड़कर पानी लाई अच्छा अच्छा खाना बनाया उसे खाना खिलाया और उसे तब हालचाल पूछा तब वो बेटा कहने लगा की मेरी माँ इस घर में है मैं उसे लेने आया हूं तब वो कहने लगी बेटा मैं ही तेरी माँ हूं तब वो लड़का हैरान रह गया और उस कहने लगा क्यूं मेरे साथ मजाक करती हो मेरी मा तो सत्तर साल की बूड़ी औरत है तुम तो सोला साल की कन्या हो तो कहने लगी की नहीं मैं ही तेरी मा हूँ जब तुने मुझे विदा किया था तो उस समय हम एक घर में रुके थे और उस घर में ज़ाडू, सूप, बरतन आपस में बाते कर रहे थे कि जो भी हमें उठा कर रखेगा हम उसे सुन्दर कर देंगे मैंने वो सब चीजें सलीके से उठा कर रख दी उनके वरदान से ही मैं सोला साल की बन गई पूरी बात बताती है तो वो कहता है कि मां तुने ये सब क्यूं किया क्यूं तुने समाज में मुझे बोलने के लायक नहीं रखा क्यूं तुने दूसरी शादी की अब उसकी मां रोने लगी और कहने लगी बेटा मैंने दूसरी शादी के लिए तुझ से कब कहा? क्या मैं इस उम्र में शादी करना चाहती? मैं अपने जिगर के टुकडे से क्या अलग होना चाहती? तब वो कहने लगा तो मा तो रात में किसे बुलाती थी, तु ही तो कहती थी कि मेरे पास आकर सोजाओ, मुझसे नहीं रहा जा रहा तो वो कहने लगी, बेटा तुने मेरे से एक बार भी पूछा कि मा बात क्या है? बेटा कहने लगा, नहीं, जब तुम कह रही थी तो मेरी पत्नी ने मुझे सारी बातें बता दी थी तब वो कहने लगी, बेटा, जब तु परदेश चला गया था तो, तेरी पत्नी मेरे साथ बहुत अत्याचार करती थी लेकिन जब तु आया तो, मैंने तुझे इसलिए नहीं बताया कि, कहीं तु अपनी बीवी से लड़ाई करेगा और सोचेगा, मेरी मा तो घर में कलेश ही रखती है इतने दिनों के बाद मैं आया हूँ, इसलिए ये सोचकर, मैंने तुझे कुछ नहीं बताया तेरे जाने के बाद तेरी पत्नी मुझे खाना कभी दे दिया, कभी नहीं दिया कभी रात को खाना खिला दिया तो, कभी दिन में खिला दिया, जिस दिन दिन में खिला दिया, उस दिन रात को नहीं देती थी जिस दिन रात को खिला दिया, उस दिन दिन में खाना नहीं देती थी अब मैं बूड़ी औरत, लाचार औरत, मैं क्या करती? तो मैं रात को जब तू आया, मेरे से पूछने लगा कि तूने खाना खा लिया मा? उस दिन भी मैंने खाना नहीं खाया था, तेरी बीवी ने मुझे खाना नहीं दिया था. जब तेरी बीवी ने कहा कि खाना खिला दिया तो तुने मुझसे पूछा नहीं कि मा तुम मना क्यूं कर रही है तुम दोनों तो पती पत्नी सोने चले गए लेकिन मुझे भूख के मारे नींद नहीं आ रही थी तब मैं अपने ईश्वर से अपने भगवान से प्रार्थना कर रही थी कि बहु बेटा तो सो गए आज मेरी आस तूट गई निंद्यारानी आ जाओ मेरे पास सो जाओ हे प्रभू इस मिट्टी से मुझे छुटकारा दे दो अपने पास बुला लो बस मैं यही आस प्रभू से कर रही थी जिसे पता नहीं तूने मेरी बातों का क्या अर्थ निकाला तब वो बड़ा शर्मिंदा हुआ और अपनी मां के पैरों में गिर गया और कहने लगा मां चल तू मेरे साथ चल अभी और अपनी मां को लेकर वहां से चल दिया और कहने लगा कि आज के बाद मेरी मां यहां नहीं आएगी अब रास्ते में जाकर वह कहने लगा मां इस सोला साल की उम्र में तो मैं तुम्हें नहीं स्विकार करता हूँ मुझे तो अपनी पहले जैसी मां चाहिए अब बुढिया माई मातारानी से बहुत प्रार्थना करती है कि हे मातारानी मुझे मेरे पहले रूप में दे दो अब ईश्वर की कृपा से बुढिया पहले रूप में आ जाती है बुढिया को बेटा अपने घर ले जाता है तो बहु देखते ही बहुत गुस्से में लाल पीली हो जाती है और कहती है इस कुलक्षनी को ले आए इसने तो समाज में हमारी नाख कटवा दी थी फिर इसको लेकर आ गए अब उसका पती उसको दो चमाटे रखता है बड़े जोर से की नालायक औरत तुने मेरी मां के साथ इतना अत्याचार किया और अब बोलती है की इसने नाख कटवा रखी है नाख तो तुने कटवाई है और वह बेटा जो अपनी मां की सेवा खुद करने लगा जब पती का ऐसा रूप देखा तो पत्नी भी समझ गई और माफी मांगने लगी और उसने अपनी सास से और अपने पती से माफी मांगी और अब तीनों मा, बेटा, पती, पत्नी खुशी से रहने लगे है मातारानी जैसे उस बुढ़िया पर बीती, ऐसी किसी पर मत बीतनो, सबके बेटों की रक्षा करना, सबके सहायता करना, बोलो शिवशंकर भोले नाथ की, जय बोलो वीडियो को अंध तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद